Hello friends, welcome to AccountsPro tutorial. ये वीडियो में हम देखेंगे AccountsPro में हम जो भी कंपनी क्रिएट करते हैं उसका डेटा Backup किस तरह लिया जाता है। Backup के लिए फ्रेंड्स आपको यूटिलिटी मेनू में जाना है। पहले तो आपको कंपनी ओपन कर लेना है, जिस कंपनी में आप काम करते हो वो ओपन हो जाने के बाद यूटिलिटी मेनू में यहाँ पे Backup डेटा का ऑप्शन है। यहाँ पे आप जाओगे तो Backup का लोकेशन पूछेगा कहाँ पे Backup लेना है। अगर जो लोकेशन लिखा है वो सही है तो डायरेक्ट प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। अगर लोकेशन चेंज करना है तो यहाँ पे ये बटन दिया है जिसमें तो डॉट दिख रहे हैं, यहाँ पे जाके मान लीजिए ये मैंने डेस्कटॉप में एक Backup का फोल्डर सेलेक्ट किया, ओके किया। फिर यहाँ पे इंक्लूड ट्रांजैक्शन इमेज, मतलब कि ट्रांजैक्शन के दौरान सेल या परचेस या वाउचर कुछ हम इमेजेस जो अटैच करते हैं वो भी Backup में साथ में लेनी है तो यहाँ पे टिक करना है। और आइटम मास्टर इमेजेस माने आइटम मास्टर जब हम बनाते हैं तब जो आइटम के फोटोग्राफ डालते हैं वो भी अगर इंक्लूड करने हैं तो यहाँ पे टिक करना है। फिर यहाँ पे हम प्रोसीड करेंगे। ये Backup आपका दो या पाँच मिनट ले सकता है, डिपेंड करता है आपके डेटा की। ये Backup हो गया, Backup टेकन। Backup लेने में एक चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए कि Backup पॉसिबल हो तो कोई अलग से पेन ड्राइव या अलग से हार्ड डिस्क में लेना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि जिस हार्ड डिस्क में आपका सॉफ्टवेयर पड़ा है अगर वहीं आप Backup लोगे और वो हार्ड डिस्क अगर क्रैश हो गई तो वो Backup आपके कुछ काम का नहीं है। तो if possible take the backup in pen drive और सम एक्सटर्नल हार्ड डिस्क। ये एक तरीका हो गया Backup लेने का कि जो अभी हमने मैनुअल Backup लिया, याद करके यहाँ से Backup लिया। दूसरा एक हम ऑटोमेशन सिस्टम भी सेट कर सकते हैं, Schedule Backup हम जिसको बोलते हैं, कि मतलब दिन में एक बार या दो बार जैसी आपकी नीड है वो ऑटोमेटिक Backup पर्टिकुलर ड्राइव के अंदर चला जाए। तो यहाँ वो सेटिंग करने के लिए आपको एडमिन में कंपनी सेटअप में जाना है। फिर यहाँ पे ये Backup शेड्यूल का ऑप्शन है, यहाँ पे आप Backup के दो लोकेशन दे सकते हो, backup path one, backup path two. दो लोकेशन को डिफाइन करने के बाद यहाँ पे शेड्यूल का सेटिंग है। अगर दिन में मान लो आपको एक बार ऐसा शेड्यूल करना है कि मान लो सुबह ग्यारह बजे ऑटोमेटिक Backup हो जाना चाहिए, तो यहाँ पे इनेबल यस कर देना है। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट टाइम ग्यारह आ गया, अगर उसको चेंज करना है दस करना है तो यहाँ पे चेंज कर दो। दूसरा आप चाहते हो कि भाई दोपहर को चार बजे और एक Backup लेना है तो दूसरे शेड्यूल में यहाँ पे यस करूँगा, चार बजे मान लो यहाँ पे आएगा सिक्सटीन। इसी तरह तीसरा चौथा अगर आपको शेड्यूल सेट करना है तो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। फिर यहाँ पे उसके ऑप्शंस है कि take backup when AccountsPro server start. ये एक एडिशनल Backup है कि जब आप सॉफ्टवेयर चालू करने के लिए AccountsPro सर्वर को पहले चालू करते हो तो सर्वर जब भी चालू होता है तो ये कंपनी का एक बार ऑटोमेटिक Backup लिया जाए कि नहीं, तो वो आप यहाँ पे टिक कर सकते हो। दूसरा यहाँ पे ऑप्शन है backup data prompt when closing company. जब आप सॉफ्टवेयर को बंद करते हो तब आपको वो एक अलर्ट दिखाएगा कि Backup लेना है कि नहीं, तो एज पर द एंड आप इसको भी टिक कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑप्शन है कि जब ऑटोमेटिक Backup लिया जाए तो उसमें आइटम मास्टर के इमेजेस आए या ना आए और ट्रांजैक्शनल इमेज आए कि ना आए, तो ये भी अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार आप सेट कर सकते हो। फिर यहाँ पे और एक आपको ऑप्शन दिख रहा है मैनुअल Backup रिमाइंडर। आपने देखा होगा सॉफ्टवेयर कई बार आपको जब आप सॉफ्टवेयर चालू करते हो तो एक मैसेज आता होगा कि आपने कई दिनों से Backup नहीं लिया, आप इसको Backup लेना चाहते हो, और वो आपको रिमाइंड करवाता है। अगर मान लो कि यहाँ पे वो कितने दिन का आपको फ्रिक्वेंसी सेट करना है कि अगर आपने पंद्रह दिन तक Backup नहीं लिया और वो आपको रिमाइंडर दे तो आपको यहाँ पे पंद्रह सेट करना है कि मिनिमम आपको पंद्रह दिन में एक बार Backup लेना है। तो यहाँ पे पंद्रह करोगे तो वो पंद्रह दिन के बाद आपको रिमाइंड देगा। और दूसरा यहाँ पे है auto delete backup file after जो भी आपको डेट्स डालने हैं, ये ये जो लोकेशन के ऊपर जो भी Backup लिए जाएंगे वो मैक्सिमम पिछले चार दिन के रहने चाहिए या पाँच दिन के या पूरे मंथ के, वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। और यहाँ पे और एक भी ऑप्शन है, वो ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट फिक्स है कि मंथ की जो आखिर की डेट होगी उसका Backup वो कभी डिलीट नहीं करेगा। यहाँ पे आपने भले ही कोई भी क्राइटेरिया दिया हो। तो ये Backup शेड्यूल का यूज़ करके भी आप मतलब अपना Backup लोकेशन एडिशनल सेट कर सकते हो। और हाँ, यहाँ पे आप अपना गूगल ड्राइव का अगर कोई आपने इंस्टॉल किया है या वन ड्राइव किया है तो उसका लोकेशन भी यहाँ पे सेट कर सकते हो। तो ये एडिशनल एक Backup हम बोल सकते हैं कि ओवर द क्लाउड भी हमारा एक Backup सेव हो जाएगा। पर इसमें एक चीज़ थोड़ा ध्यान रखने जैसा है कि अगर आपने गूगल ड्राइव में Backup सेट किया है और मान लीजिए कि वही वाले कंप्यूटर में रैंसमवेयर वायरस का अटैक होता है तो इसकी पूरी पॉसिबिलिटी है कि वो गूगल ड्राइव की फाइलों को भी करप्ट कर देगा। तो बस आप ऐसा मान के चलिए कि गूगल ड्राइव एक आपका अल्टरनेट ऑप्शन है डेटा फाइल रखने के लिए, पर हाँ अगर वायरस का अटैक हुआ तो वो सेफ नहीं है। अगर आपकी हार्ड डिस्क बिगड़ी करप्ट हुई हाँ तो वो Backup काम आ सकता है। पर अगर रैंसमवेयर या उससे भी कोई क्रिटिकल वायरस का अटैक आया तो पॉसिबिलिटी है कि वो डेटा भी करप्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये Backup के लिए सारे इंस्ट्रक्शंस थे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपकी कोई भी सजेशन या फीडबैक हो तो आप प्लीज़ हमें बताएं। Thank you for watching this video. Have a good day.